नाउ जैसे ही Russia Ukraine war की स्टार्टिंग हुई थी, यूएस और Europe के साथ में सभी वेस्टर्न कंट्रीज ने रशिया का बाइकआउट किया था। रशिया पर एक के बाद एक धड़ाधड़ सैंक्शन लगाए ताकि रशियन इकोनॉमी को नुकसान पहुंचाया जाए। रशिया से लगभग सभी कंपनीज को हटा दिया गया और दुनिया की सभी कंट्रीज को रशिया से ट्रेड नहीं करने के लिए फोर्स किया। स्विफ्ट मार्केट से भी रशिया को बैन कर दिया, जिससे कि रशिया डॉलर्स में ट्रेड ना कर सके। तो जब रशिया के विरोध में दुनिया की सबसे पावरफुल कंट्री यूएस और साथ में यूरोपियन यूनियन होने की वजह से सभी को ये एक्सपेक्टेशन थी कि भाई Putin रशिया से अपनी आर्मी को विड्रॉ कर लेगा, लेकिन यह Putin बहुत ही बड़ा जियोपॉलिटिकल गेम खेल गया, जिससे आज के समय Europe भारी इकोनॉमिकल क्राइसिस को झेल रहा है। Europe अब तक के सबसे हाई inflation को फेस कर रहा है 41.9% की, फूड inflation 10.4% और जीडीपी ग्रोथ रेट अब तक की सबसे खराब स्थिति में चल रहा है। आगे Europe में इससे भी खराब सिचुएशंस आने वाली है, क्योंकि आगे ठंड आने वाली है। तो क्वेश्चन सबसे बड़ा ये है कि यूएस जैसी महाशक्ति होने के बाद, यूरोपियन यूनियन जैसे 27 देशों के समूह होने के बाद कैसे Europe इतने बड़े डिजास्टर को फेस कर रहा है, क्योंकि ना तो Europe युद्ध में किसी तरह से इन्वॉल्व था। इस पूरे सिनेरियो में Putin की वॉर स्ट्रेटजीज क्या रही जिसकी वजह से आज Europe घुटने टेकने पर मजबूर है, और कैसे इसका इफेक्ट इंडियन इकोनॉमी पर भी पड़ा है, इसे समझने के लिए हमें समझना होगा मॉडर्न वॉरफेयर के बेसिक्स को। देखो, ये युद्ध तीन चीज़ों से लड़ा गया, फूड, फाइनेंस और एनर्जी। अगर हम पिछले फोर मंथ में Europe का ट्रेड रशिया और यूक्रेन के साथ में देखें तो हमें पता चलता है कि Europe ने रशियन इकोनॉमी को काफ़ी इफेक्ट किया है। यूएस ने भी रशिया के 300 बिलियन डॉलर के फॉरेन रिजर्व एक्सचेंज को फ्रीज कर दिया था। Europe ने रशियन वोडका पर 35% टैक्स इंपोज किया। रशिया किसी भी माध्यम से ट्रेड ना कर सके इसलिए रशियन गोल्ड के इंपोर्ट को भी बैन किया। साथ ही कई बिलियन डॉलर के बिजनेसेस जैसे मैकडी, कोक, स्टारबक्स ने रशियन मार्केट से एग्जिट किया। इन सभी ने रशियन इकोनॉमी के फाउंडेशन को हिला के रख दिया था। इस सबसे परेशान होकर रशियंस भी अब Putin का विरोध करने लगे थे। इससे सभी को ये एक्सपेक्टेशन थी कि रशिया अब बैंक्रप्सी के कगार पर चले जाएगा, जिससे कि अब Putin इकोनॉमिकल कोलैप्स के डर से यूक्रेन से अपनी आर्मी को विड्रॉ कर लेगा। तो उस समय तो Europe रशिया से फाइनेंशियल रेस में जीत रहा था, लेकिन दूसरी तरफ एक डीप डीप ट्रबल में भी फंसते जा रहा था, क्योंकि सिर्फ रशिया और यूक्रेन ही ग्लोबली 30% वीट एक्सपोर्ट करते हैं, 20% कॉर्न एक्सपोर्ट करते हैं, 80% सनफ्लावर ऑयल को एक्सपोर्टर है। तो युद्ध शुरू होने के बाद जैसे ही ये वस्तुएं एक्सपोर्ट होना बंद हुई, Europe में फूड प्राइसेस काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगे थे। और रही बात एनर्जी की, तो रशिया ने इसका Europe के अगेंस्ट पूरा पूरा फ़ायदा उठाया है, एनर्जी को एज ए वेपन्स यूज़ किया है। अब क्योंकि Europe की 43% एनर्जी नीड रशिया से पूरी होती है, और इस सब में सबसे बड़ा की रोल प्ले करता है Nord Stream 1 पाइपलाइन। ये पाइपलाइन दुनिया की सबसे इंपॉर्टेंट पाइपलाइन मानी जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Nord Stream 1 पाइपलाइन लगभग 1224 किलोमीटर लंबी अंडर वाटर गैस पाइपलाइन है, जो नॉर्थ वेस्ट रशिया में वेबर्ग से बाल्टिक सी के द्वारा नॉर्थ वेस्ट जर्मनी में जाती है। ये गैस पाइपलाइन 7.4 बिलियन यूरो की लागत से बनी थी, जो कि रशियन गैस कंपनी गैज़प्रोम और वेस्टर्न पार्टनरशिप में बनाई थी। ये एक सिंगल गैस पाइपलाइन 55 बिलियन क्यूबिक मीटर गैस को ट्रांसपोर्ट करती है, जिसमें सबसे ज़्यादा है जर्मनी में जाती है और जर्मनी से इसकी कई सारे ब्रांचेस निकली हुई है जो Europe की बची हुई कंट्रीज में जाती है। ये पाइपलाइन Europe की लाइफलाइन मानी जाती है। 2020 में फिनलैंड, बुल्गारिया, स्लोवाकिया ने 70 परसेंट से भी ज़्यादा रशियन गैस को इंपोर्ट किया था। जर्मनी जो कि Europe की लार्जेस्ट इकोनॉमी मानी जाती है, अपनी नीड की 49 परसेंट गैस रशिया से इंपोर्ट करता था। तो जब Europe ने रशिया पर सैंक्शन इम्पोज किए तो Putin ने दो मेजर चीज़ें की। एक तो Europe में 60 परसेंट गैस सप्लाई कट कर दिया और दूसरा ये कि अगर यूरोपियन कंपनीज रशिया से गैस और ऑयल खरीदना चाहती है तो उसको इसे खरीदने के लिए रूबल्स में खरीदना पड़ेगा। अब देखो, वर्ल्ड ट्रेड के तीन मेजर इंप्लीकेशंस होते हैं। पहला, रशिया ने जब 50 परसेंट गैस सप्लाई बैन किया तो इससे ना सिर्फ Europe में बल्कि पूरी दुनिया में गैस के प्राइसेस काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगे because of supply demand mismatch. अब ये सप्लाई डिमांड मिसमैच क्या है इसे हम समझते हैं। एग्जाम्पल के लिए दुनिया की पांच मेजर कंट्रीज़ है जो 100 billion cubic metre gas supply करती है। पांचों ही कंट्रीज़ का अपना अपना मार्केट शेयर और प्राइजेस है। अब इसमें से एक कंट्री रशिया अगर गैस सप्लाई बंद कर देता है तो बची चार कंट्रीज अपने प्रोडक्शन को बढ़ा सकती है, जिससे कि रेट को सेम रखा जा सकता है। बट वो ऐसा नहीं करती है, वो इस सिचुएशन का फ़ायदा उठाती है और गैस के प्राइसेस को बढ़ा देती है, जिससे गैस के शॉर्टेज होने की वजह से मजबूरन उसे हाई प्राइसेस में भी खरीदना पड़ता है, जिससे उनको सेम अमाउंट की गैस बेचकर ज़्यादा पैसा मिलता है। दूसरा, जब रशिया ने यूरोपियन यूनियंस को गैस और ऑयल रूबल में खरीदने के लिए फोर्स किया, तब से आप देख सकते हैं कि रूबल की जो वैल्यू है वो स्काई हाई है। रूबल्स आज के समय दुनिया के सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग करेंसी बन चुकी है। आज के समय Europe में एनर्जी प्राइस बढ़ने की वजह से Europe की सभी इंडस्ट्री में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन काफ़ी इंक्रीज हो चुका है। आज के समय Europe में inflation 9.6 परसेंट टच कर चुका है। इंडस्ट्रियल प्राइसेस में 36 परसेंट का इंक्रीज देखा जा सकता है। इलेक्ट्रिसिटी के बिल्स भी सारे रिकॉर्ड तोड़ चुके हैं। इसके अलावा फूड प्रोडक्ट में भी 7.5 परसेंट का हाई inflation देखा जा सकता है, जो कि पिछले 20 सालों में सबसे ज़्यादा है। अब इन सब में सबसे ज़्यादा दिमाग घुमाने वाली चीज़ ये है कि ये सैंक्शन रशियन ट्रेड को ख़त्म करने के लिए लगाए गए थे ताकि रशियन इकोनॉमी को नुकसान पहुंचाया जाए, लेकिन यहाँ रशिया ज़्यादा पैसा कमा रहा है, वो भी इतना ज़्यादा कि वो वार से पहले भी नहीं कमाता था। लेकिन कैसे? देखो, जब रशिया ने गैस सप्लाई को कट किया या फिर कम किया तो यूरोपियन कंपनीज ने रशिया को 60, 70, 80, इवन 90 परसेंट तक पैसा ज़्यादा ऑफर किया, क्योंकि बिना गैस के यूरोपियन इकोनॉमी लगभग कोलैप्स कर जाती। वैसे ही सेम केस ऑयल के साथ में भी है। ऑयल के प्राइस आज के समय 60 डॉलर से 100 डॉलर पर बैरल तक जा चुके हैं। तो ये कारण है जिससे कि रशिया कम गैस सप्लाई करके भी ज़्यादा पैसा कमा रहा है। अगर आप रशिया का गैस और ऑयल रेवेन्यू देखो तो आप देख सकते हैं कि जो एवरेज रेवेन्यू था मार्च से जुलाई के बीच में वो लगभग 50 बिलियन डॉलर का था, लेकिन ये 2022 में लगभग डबल हो चुका है 90 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा। इसके अलावा रशिया को इंडिया और चाइना का साथ मिलने की वजह से रशिया ने अपने ऑयल रेवेन्यू के लॉसेस को भी मेकअप कर लिया है। इसलिए आपने देखा होगा कि Europe इंडिया को रशियन गैस ना खरीदने के लिए लगातार प्रेशराइज कर रहा था और साला खुद खरीदे जा रहा था। अगर हम ऑयल खरीद रहे हैं तो वार की फंडिंग हो रही है और खुद खरीद रहे हैं तो देश की इकोनॉमी के लिए खरीद रहे हैं।
If you are looking at energy purchases from Russia, I would suggest that your attention should be focused on Europe. Our total purchases for the month would be less than what Europe does in an afternoon. So you might want to think about it.
तो ये सब पॉलिटिकल गेम के बीच Europe अपने ही जाल में पिसता जा रहा है और आगे Europe के लिए और भी डिफिकल्ट टाइम आने वाला है क्योंकि Europe में अब विंटर आने वाला है। नौ अगर आप Europe में गैस कंजप्शन की ओर ध्यान दें तो आप देख सकते हैं कि फरवरी से अगस्त के बीच रशिया का जो गैस कंजप्शन है वो कम हो जाता है, लेकिन फिर सितंबर से बढ़ना शुरू हो जाता है और दिसंबर में अपने पीक पर होता है क्योंकि वहाँ ठंड की वजह से लोग हीटर वगैरह का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो अब Europe इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंतित है। अगर रशिया गैस सप्लाई बंद कर देता है तो ये ना सिर्फ Europe की इकोनॉमी को बर्बाद करेगा बल्कि वहाँ के लोगों का जीना भी मुश्किल हो जाएगा। अब प्रश्न ये है कि क्यों Europe रशिया पर इतना ज़्यादा डिपेंडेंट है? क्योंकि रशिया के अलावा दूसरी कंट्रीज़ भी तो है जो ऑयल और गैस सप्लाई करती है। यूएस, कतर, नॉर्वे भी तो गैस सप्लाई कर सकता है। ऑयल के लिए सऊदी अरेबिया है। तो देखो, एलएनजी गैस को सप्लाई करने के लिए बहुत सारी टर्मिनल फैसिलिटीज़ की ज़रूरत होती है, जहां फ्यूल को लिक्विड से गैशियस स्टेट में बदला जाता है, फिर इसे सप्लाई करने के लिए पाइपलाइंस के नेटवर्क की ज़रूरत होती है, जिससे कि गैस Europe के सभी कंट्रीज़ में ट्रांसफ़र किया जाता है। लेकिन अगर Europe यूएस से गैस खरीदता है तो फर्स्टली ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली होगा। दूसरा, अगर Europe कई सारी शिप्स को एक साथ लगा देता है गैस को ट्रांसफ़र करने के लिए Europe तक, तो फिर भी बिना पाइपलाइन के Europe में इतनी सारी गैस को डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया जा सकता है। तो जब तक यूएस विंटर से पहले पाइपलाइन को नहीं बना लेता है, Europe में गैस नहीं जा सकती है। और ये करना प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है क्योंकि एक सिंगल पाइपलाइन Nord Stream 1 को बनाने में छः साल लगे थे, इसलिए Nord Stream 1 को दुनिया की सबसे इंपॉर्टेंट पाइपलाइन कहा जाता है। और रही बात ऑयल की, तो सऊदी अरेबिया ने ऑयल के प्रोडक्शन को बढ़ाने से क्लियरली मना कर दिया है, जिसके दो मेन रीज़न हमें समझ में आते हैं। पहला, सऊदी अरब रशिया की अलाइज कंट्री है। दूसरा, उनका ऑयल वैसे ही इतना ज़्यादा महंगा बिक रहा है तो वो क्यों ऑयल के प्रोडक्शन को बढ़ाकर इसके प्राइस को कम करेंगे। तो सऊदी अरब इस समय बिलियंस ऑफ डॉलर कमा रहा है ऑयल शॉर्टेज की वजह से। सऊदी अरब का एक दिन में ऑयल रेवेन्यू है वन बिलियन डॉलर। तो इतना सब सैंक्शन, प्रेशर, प्रोपेगेंडा होने के बाद भी Europe रशिया की तरफ एक दया के भाव से देख रहा है, क्योंकि आने वाला समय बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है Europe के लिए, क्योंकि आगे ठंड आने वाली है। तो इस साल की ठंड एक डिसाइडिंग राउंड होगी दुनिया की सबसे पावरफुल कंट्रीज़ के बीच चल रहे इकोनॉमिकल वॉर को लेके। तो रशिया, Europe, US के बीच चल रही जियोपॉलिटिकल वॉर का इफेक्ट इंडिया पर भी क्या हो सकता है, हम इसे भी थोड़ा समझ लेते हैं। फर्स्ट इसका इफेक्ट तो ये होगा कि हमें विदेशी मुद्रा भंडार में बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि ऑयल खरीदने के लिए हमें ज़्यादा पैसा देने की ज़रूरत होगी। इसके अलावा पाम और सनफ्लावर ऑयल इवन पूरे एफएमसीजी मार्केट में प्राइस हाई रहेंगे। दूसरा, हमने इस वॉर के बीच में कुछ ऐसे स्टेप्स लिए हैं जिससे यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज हमसे खुश नहीं हैं, because हमने रशिया का सपोर्ट किया है। और आखिरी यह है कि आरबीआई रुपीज़ को इंटरनेशनलाइज करने जा रही है, जिससे कि हम रशिया से रुपीज़ और रूबल में ट्रेड करेंगे और रशियन ऑयल को खरीदेंगे, जिससे ऑब्वियसली वेस्टर्न कंट्रीज़ को बुरा लग सकता है और हो सकता है कि ताऊ हम पर सैंक्शन इम्पोज कर दे। तो गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के एजुकेशनल वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल Study SHOW को सब्सक्राइब जरूर करें।